हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल कंप्लीट Solution में। दोस्तों आजकल काफ़ी ऐसे सवाल दोस्तों टच कर रहे हैं, इसको ध्यान दीजिएगा, इसको समझ लेना बेहद ज़रूरी है क्योंकि reasoning में इससे रिलेटेड दो से तीन नंबर तक आजकल पूछ रहे हैं। एक घड़ी को आईने के सामने रखने पर लगता है कि सात बजकर के बारह मिनट हुआ है। घड़ी को हमने आईने के सामने रख दिया और उसमें एहसास हो रहा है कि सात बजकर के बारह मिनट हो रहा है, तो सही समय क्या है? एक्चुअल टाइम पूछ रहा है, मिरर का टाइम आपको शो कर रहा है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। सात बजकर के बारह मिनट आपको शो कर रहा है कि ऐसा लग रहा है कि सात बजकर के बारह मिनट हो रहा है, किस में लग रहा है? मिरर में लग रहा है। तो कैसे लगेगा भाई? ये छः है जो और ये बारह, आप ध्यान से देखिए यहाँ पे ये आपका एक्चुअल इमेज है और ये मिरर वाला इमेज है, ठीक है। तो अब इस यहाँ पे आप गौर कीजिएगा, ये जो छः है और ये जो बारह है ये चेंज नहीं होता है, चाहे आप मिरर के सामने रख दीजिए, चाहे आप अगर आप वाटर के सामने रखते हैं दोस्तों तो ये चेंज हो जाता है, ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर चला जाता है, लेकिन आपको मिरर के सामने ये चेंज नहीं होता है, बारह और छः नहीं होता है, लेफ्ट का राइट और राइट का लेफ्ट चला जाता है, लेकिन ऊपर नीचे वाला चेंज नहीं होता है। जैसे मान लीजिए दस यहाँ पे है तो यहाँ पे चला जाएगा, लेफ्ट का राइट हो गया, राइट का लेफ्ट हो गया, ठीक है, लेकिन छः बारह चेंज नहीं होता है। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे पूछ रहा है कि ऐसा लग रहा है कि सात बजकर के बारह मिनट मतलब कि हुआ है, तो ऐसा कब लगेगा? अब रियल में ऐसा कब लगता है? जब यहाँ पे एक सुई होता है, ठीक है, देखिए रियल में सात बजकर के बारह मिनट कब लगता है आपको? जब यहाँ पे सुई हो और एक यहाँ पे हो, ठीक है। तो इसमें कह रहा है कि आपको प्रतिबिंब में ऐसा लग रहा है कि सात बजकर के बारह मिनट हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, कुछ इसी टाइप का यहाँ पे बना देंगे, ठीक है। यहाँ पे बारह छोड़ के, मतलब दो बार छोड़ के आपको बारह के बाद यहाँ पे हमने कर दिया, तो ये लगा ना आपको कि सात बजकर के बारह मिनट हो रहा है, भले हो या ना हो, लेकिन यहाँ पे सवाल के अनुसार ये बोल रहा है कि ऐसा लग रहा है कि सात बजकर के बारह मिनट हो रहा है, तो यहाँ पे हम इस तरह से बना दिए। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि आपका एक्चुअल में कितना टाइम हो रहा है, ठीक है। अब एक्चुअल आपको बताना है क्योंकि यहाँ पे ये मिरर का इमेज है, ये मिरर का है, ये ओरिजिनल नहीं है। अब यहाँ पे कितना होगा कि सात बज करके यहाँ पे बारह मिनट शो करेगा, तो इसका दोस्तों एक फॉर्मूला होता है, ठीक है। फॉर्मूला ये होता है कि आपको चौबीस घंटे में से जितना आपसे पूछ रहा है उतना घटा देना है, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ पे आपको चौबीस लिख दीजिए, ठीक है, चौबीस पॉइंट आपको जीरो जीरो लिख दीजिए, ठीक है। तो चौबीस घंटे में से आपको कितना घटा देना है, सात बजकर के बारह मिनट। तो यहाँ पे सात लिख दिया और यहाँ पे बारह मिनट लिख दिया, ठीक है। तो यहाँ पे जीरो जीरो है तो इससे आपको साठ मिनट लेगा, यानी कि एक घंटा लेगा। तो साठ मिनट लेगा तो साठ में से बारह घंटा कितना हुआ, अड़तालीस हुआ, यहाँ पे अड़तालीस हो गया। और यहाँ पे कितना हो गया आपको, तेईस में से सात गया सोलह, यानी कि सोलह अड़तालीस आ रहा है। तो सोलह अड़तालीस यहाँ पे टाइम आ रहा है, तो सोलह अड़तालीस कितना होता है, चार बजकर के अड़तालीस मिनट होता है, क्योंकि बारह के बाद दोस्तों चेंज हो जाता है। यहाँ पे रेलवे स्टेशन वगैरह पे आपने देखा होगा कि पंद्रह बजकर के तेईस मिनट लिखता है, सोलह बजकर के अट्ठाईस मिनट। तो इसका मतलब क्या हुआ, बारह के बाद एक एक बढ़ा करके हम लोग जोड़ते हैं, तो सोलह का मतलब चार, तो चार बजकर के अड़तालीस मिनट ये आपका आया। और इस तरह के सवाल इसी तरह से दोस्तों आपको सॉल्व करने होते हैं।
तो यहाँ पे देखिए अगर अंक दिया है तो ये दस के पास है, ऐसे भी ट्रिक लगा सकते हैं, दस के पास हो तो यहाँ पे है, एक सुई यहाँ पे है, ठीक है, और एक सुई पाँच के पास है, है ना, यहाँ पे देखिए पाँच के पास है तो यहाँ पे पाँच के पास। इस हिसाब से भी देखिएगा तो चार बज करके अड़तालीस मिनट आपको लगेगा। लेकिन मान लीजिए यहाँ पे रोमन में लिखा हो तो थोड़ा सा प्रॉब्लम आपको हो सकता है। रोमन में हो तो सीधे फॉर्मूला लगा दीजिए कि चौबीस घंटे में से चौबीस में से आपको घटा देना है जितना आपसे पूछ रहा है, तो उतना घटा दीजिएगा, जितना भी आएगा। मान लीजिए पंद्रह आएगा तो समझिए तीन हो गया, उसका मतलब सोलह हो गया तो चार हो गया, तो इस तरह से करके आप निकाल सकते हैं। और यहाँ पे मान लीजिए आपसे ये भी वाटर इमेज का होता है दोस्तों सवाल, कुछ वाटर इमेज में क्या होता है, वाटर इमेज में आपको अठारह तीस में से घटाना होता है, ठीक है। मान लीजिए आपसे कोई सवाल पूछ देता है वाटर इमेज से रिलेटेड, तो वहाँ पे अठारह तीस में से घटाना होता है। जैसे कि आठ बज करके बीस मिनट का वाटर इमेज क्या होगा, है? ऐसा सवाल पूछ दे कि आठ बज कर के बीस मिनट हो रहा है, उसका वाटर इमेज क्या होगा, तो आपको अठारह तीस में से आपको आठ बज कर के बीस मिनट घटा देना है, तो जितना दोस्तों आंसर रहेगा वही होगा, यानी कि दस, दस बज के दस मिनट होगा, ठीक है, दस बज के दस मिनट होगा, यानी कि आठ बजकर के बीस मिनट हो रहा है अगर, तो वाटर में उसका इमेज जो होगा वो दस बजकर के दस मिनट शो करेगा। तो ऐसा दोस्तों ऐसी ऐसी बातें हैं। तो यहाँ पे मैंने फार्मूला तो आपको बता दिया कि चौबीस घंटे में से आपको घटा देना है जितना आपसे पूछ रहा है, फिर आपका एक्चुअल आंसर आ जाएगा। अब अगली बार दोस्तों हम ये समझेंगे कि मान लीजिए चार बजकर के तीस मिनट हो रहा है तो उनके बीच में कितना कोण बन रहा है, ठीक है, तीन बजकर के पचास मिनट हो रहा है तो कितना कोण बन रहा है, ये अगली वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, जय हिंद जय भारत।